हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं N S L N S W versus W E F W यानी कि London Spirits women's versus Welsh Fire women's के बीच में होने वाले बत्तीसवें the hundred women's match की। तो आप बिल्कुल यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ही मैचेस बचे हुए हैं और दोनों ही टीमें जो हैं काफ़ी तगड़ी हैं, बट फिर भी अगर आप ओवरऑल देखें तो Welsh Fire को एडवांटेज होम का रहने वाला है, बट London Spirits जो है वो ज़्यादा बेटर टीम है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, तो विनिंग के चांसेस London Spirits के ज़्यादा रहेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे हर एक प्लेयर की, London Spirits के जो 11 प्लेयर हैं जो बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से कैसा क्या परफॉर्मेंस उनका आ रहा है, बॉलिंग में कैसा कर रहे हैं, और Welsh Fire के प्लेयर्स की भी बात करेंगे, उनका परफॉर्मेंस रिसेंटली the hundred tournament में कैसा आया है। और फिर कंपेरेटिवली जैसे कि आपको पता है, आपको Welsh Fire जो है वो थोड़ी सी वीक वीकर साइड रहेगी और London Spirits थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग साइड रहेगी, तो उस साइड को थोड़ा सा फेवरेट मान के आपको टीम बनानी है, London Spirits को फेवरेट मान के। तो आपकी टीम कैसी बनेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन क्या होंगे, क्या कुछ ऑप्शंस Dream11 में है, क्या कुछ ऑप्शंस Fan2Play में है, सब कुछ डिटेल में देखने वाले हैं। तो जल्दी से चलते हैं इस मैच पे। मैच प्रीव्यू यहाँ पे लग चुका है, Fantasy Xpress डॉट कॉम पे जाके आप विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं मैच प्रीव्यू। तो जल्दी से ओपन कर लेते हैं इसको। सो यहाँ पे आ, मैंने मैच को ओपन कर लिया। यहाँ पे आप देख रहे हैं सारी डिटेल्स आपके सामने है। ये मैच खेला जाएगा 18 अगस्त 2021 साढ़े सात बजे इंडियन टाइम के हिसाब से Sophia Gardens Cardiff में, जो कि Welsh Fire का होम ग्राउंड है। इस ग्राउंड की बात करें तो बैटिंग के लिए ठीक ठाक ग्राउंड माना जाता है, बट फिर भी बॉलर्स के लिए भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो कई बार आपने देखा होगा यहाँ पे स्कोरिंग जो होती है टी ट्वेंटीज़ में 150 के अराउंड होती है, तो the hundred match में हम मान के चलेंगे 120 से 130 के आसपास की स्कोरिंग होनी चाहिए। बहुत अच्छा बैटिंग वेन्यू भी नहीं है बट बहुत ख़राब भी नहीं है। आप इसको न्यूट्रल वेन्यू मान के टीम बना सकते हैं। थोड़ी सी आप ऐसी टीम बनाइएगा कि आपकी टीम में ज़्यादा ऑलराउंडर्स हों, बॉलर्स भी लिमिटेड हों, बैट्समैन भी लिमिटेड हों। यहाँ पे दोनों टीमों का स्क्वाड देख सकते हैं, Welsh Fire का स्क्वाड और London Spirits का स्क्वाड। दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें तो Welsh Fire की तरफ से ब्रायन स्मिथ ओपन कर रही हैं हेली मैथ्यूज़ के साथ, जिसमें मैं आपको बता दूं ब्रायन स्मिथ जो है वो उतनी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन नहीं है। ये बॉलर तो अच्छी हैं बट अगर आप इनकी बैटिंग स्किल्स देखेंगे तो उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। इनकी टीम में सबसे इंपॉर्टेंट हेली मैथ्यूज़ रहती हैं, फिर जॉर्जिया रेडमैन, उसके बाद ब्रायन स्मिथ का नंबर आता है, बल्कि उसके उससे पहले सरा टेलर ज़्यादा बेटर बैट्समैन है अगर देखा जाए तो, ठीक है। तो हेली मैथ्यूज़ की आपकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा रहेगी, फिर रेडमैन की इंपॉर्टेंस रहेगी, उसके बाद ब्रायन स्मिथ और सारा टेलर की इंपॉर्टेंस रहेगी बैटिंग में, सिर्फ बोल रहा हूँ, ठीक है। परफॉर्मेंस वाइज देखें तो लास्ट मैच में ब्रायन स्मिथ ने सात रन सॉरी तैंतीस रन की पारी खेली थी और शून्य विकेट निकाले थे, चौंतीस रन देकर कंप्लीट बॉलिंग करती हैं बीस बॉल के आसपास। उसके पहले भी अड़तीस लगाए थे, शून्य पे बाईस, सत्ताईस, एक पे पंद्रह। पिछले तीन मैच से अच्छी बैटिंग कर रही ब्रायन स्मिथ, बट ओवरऑल अगर आप देखें इनका कैरियर तो बैटिंग बहुत रेयरली अच्छी कर पाती है, ठीक है, तो उस चीज़ का ध्यान रखिएगा। हेली मैथ्यूज़ की बात करें, पिछले दो तीन मैच से उतनी अच्छी बैटिंग नहीं कर रही हैं, बट टेक्निकली ये अपनी टीम की सबसे स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, ठीक है, इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। बॉलिंग में अगर आप देखें तो हेली मैथ्यूज ज़्यादा बेटर है ब्रायन स्मिथ से, तो कैप्टनसी आप इस मैच में दे सकते हैं इजीली हेली मैथ्यूज़ को। वाइस कैप्टनसी चाहें तो ब्रायन स्मिथ को दे सकते हैं या फिर हेथर नाइट को दे सकते हैं। हेथर नाइट बैटिंग में थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं तो उनके साथ आप जा सकते हैं, ब्रायन स्मिथ का कोई ज़्यादा भरोसा नहीं है। रेड में नंबर तीन पे आएंगी रिसेंट फॉर्म टी ट्वेंटीज़ में काफ़ी बढ़िया था इनका, और अभी तक हंड्रेड मैचेस में भी देखें तो पिछले तीन चार मैचेस में थोड़ा बहुत परफॉर्मेंस दिया है। थर्टी प्लस स्कोरिंग रही इनकी तीन मैचेस में, जो इन्होंने पिछले लगभग सात मैचेस खेले तो उसमें आप देख सकते हैं तीन मैचेस में स्कोरिंग थर्टी प्लस इन्होंने कर रखी है। बढ़िया हिटर मानी जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टी ट्वेंटीज़ में भी काफ़ी बढ़िया खेल रही थी, आपकी टीम में डायरेक्टली होनी चाहिए। सरा टेलर का फॉर्म अभी टी ट्वेंटीज़ में उतना अच्छा नहीं चल रहा है। अगर हम बात करें टी ट्वेंटीज़ की तो उसमें भी परफॉर्मेंस आप देखिए नॉर्मल सा था। The hundred के मैचेस की बात करें अभी जो चल रहे टूर्नामेंट में, उसमें भी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छे आए नहीं हैं। पिछले छः सात मैचेस जो खेले उसमें एक आधी मैच में बैटिंग में कुछ कर पाई हैं, बकाया हर मैच में स्कोरिंग इनकी पंद्रह बीस से भी कम रही है। और पिछले दो तीन मैचेस से तो कैच स्टंपिंग के पॉइंट भी आपको नहीं दे पा रही हैं। ठीक है, तो सब कुछ लिखा हुआ है। सरा टेलर एक एवरेज पिक आपके लिए रहेंगी। इसके बाद आती हैं Sophie Luff. Sophie Luff की बात करें तो पिछले मैच में तीस रन की पारी खेल गई, बट उसके पहले पाँच छः मैच देखेंगे तो इनके पंद्रह रन भी नहीं बन रहे थे, तो इन पर भी आप ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते। एक आध मैच चलेंगी, बाकी चार पाँच मैच आपके ख़राब करेंगी। फिर आती है एलिस मैक्लियोड, अठारह मैच में एक सौ चौबीस रन है, ग्यारह का बैटिंग एवरेज है, सात इनिंग में सात विकेटें भी निकाल रखी हैं। पिछले मैच में एक रन बनाया था और बॉलिंग नहीं कराई इनसे टीम ने। उसके पहले वाले मैच में उन्नीस रन लगाए थे और बॉलिंग नहीं करी थी इन्होंने, तो ये भी एक एवरेज पिक है। तो आप देख रहे हैं Welsh Fire की टीम में ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं नहीं, बस दो शुरुआत के तीन चार प्लेयर अगर आप छोड़ दें तो इनका पूरा बैटिंग ऑर्डर कोलैप्स है। यहाँ पे बॉलिंग में भी कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर्स नहीं है। एक पेपा क्लेरी थोड़ी सी ठीक ठाक प्लेयर है, टी ट्वेंटीज़ में रिकॉर्ड इनका ठीक ठाक था। The hundred में बात करें तो पिछले दो मैचेस से ये भी विकेटलेस जा रही हैं, उसके पहले बीच में दो तीन विकेटें ली थी, उसके पहले भी विकेटलेस गई थी, तो इनका परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा एवरेज रहता है। जॉर्जिया हेनेसी की बात करें तो शुरुआत में इन्होंने काफ़ी विकेटें निकाली थी, बट पिछले कुछ मैचेस से विकेटें नहीं ले पा रही हैं, बैटिंग में तो काफ़ी नीचे आती हैं। सो है तो ऑलराउंडर, बट वही है कि उतनी इंप्रेसिव ऑलराउंडर नहीं है जॉर्जिया हेनेसी। फिर आती केटी जॉर्ज, जिनके फिटनेस इशू की वजह से ये सिर्फ एज अ फील्डर ही खेल रही, ना बैटिंग कर रही हैं और ना ही बॉलिंग इनसे टीम करवा रही है, तो ये भी एक लगभग बिलो एवरेज पिक रहेंगी। हार्वी एक ठीक ठाक पिक आपके लिए हो सकती हैं, हार्वी एक विकेट टेकिंग प्लेयर है और टी ट्वेंटीज़ में चार मैच में चार इनिंग में तीन विकेट इनके नाम पे है। The hundred में आप देख सकते हैं परफॉर्मेंस जो इनकी रही है, सॉरी the hundred का ही बता रहा था मैं यहाँ पे। The hundred में इनके आप देखिए पिछले सात मैच देखेंगे तो उसमें आप पाएंगे कि तीन बार ही इनको विकेटें मिली हैं, तो परफॉर्मेंस इनका बहुत कम है, फिफ्टी परसेंट से कम मैचेस में परफॉर्मेंस इनका आता है, बट बॉलिंग स्टाइल काफ़ी अच्छा है, तो थोड़ी यूनिक बॉलिंग इनकी रहती है, तो विकेट मिलने के चांसेस थोड़े से लग लग जाते हैं, बढ़ जाते हैं। एलेक्स ग्रिफिथ की बात करें तो इस wicket पे ठीक ठाक बॉलिंग इनसे करवाई जा सकती है। पिछले मैच में पाँच बॉल के आसपास करी थी, बट Sophia Gardens में थोड़ा पेसर से अच्छी खासी बॉलिंग करवा ली जाती है, तो हो सकता है इस मैच में आपको दस पंद्रह बॉलें डालती हुई दिख जाए एलेक्स ग्रिफिथ, बट इनके रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है। अब बात करते हैं लंदन स्पिरिट वुमेंस की, जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है Welsh Fire के सामने और जिसको आपको फेवरेट मान के ही टीम बनानी है। सबसे पहले इनके टॉप ऑर्डर की बात करते हैं तो टॉप ऑर्डर थोड़ा सा वीक है, जिसमें नायोमी दत्तानी ओपन कर रही हैं टैमी ब्यूमोंट के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं दत्तानी का परफॉर्मेंस पिछले तीन चार मैचेस में लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं करी, उसके पहले वाले मैच में थोड़ी बहुत बॉलिंग करी थी, विकेट नहीं मिली, उसके पहले बॉलिंग नहीं मिली और दो तीन मैचेस से बॉलिंग नहीं कर रही हैं। यहाँ पर अगर आप देखें रन्स की बात करें तो पिछले तीन चार मैचेस में एक रन, ग्यारह रन, आठ रन, एक रन, ये परफॉर्मेंस है। तो पिछले पाँच छः मैचेस से दत्तानी का स्कोर दस से ऊपर जा नहीं पाया है और बॉलिंग ज़्यादा कर नहीं रही है या फिर कर ही नहीं रही हैं। तो दत्तानी बस यहाँ पे एक थोड़ी सी मैं बोल सकता हूँ कमज़ोर पिक रहेंगी और जल्दी अपना विकेट गंवा सकती हैं, ठीक है। हो सकता है किसी दिन बढ़िया भी खेल जाए, बट एज एन ओपनर है, बट फिर भी परफॉर्मेंस इनका बिल्कुल भी ठीक नहीं आ रहा है। टैमी ब्यूमोंट से काफ़ी उम्मीद है, पिछले मैच में बयालीस रन की पारी खेली, उसके पहले शून्य, बयालीस, चौंतीस, तेरह। मोस्ट ऑफ द मैचेस में द हंड्रेड में अच्छा किया है टैमी ब्यूमोंट ने और टी ट्वेंटीज़ वगैरह जो खेल के आई थी उसमें भी इनकी दो फिफ्टी प्लस स्कोर थे पिछले छः सात मैचेस में। तो ओवरऑल देखा जाए तो डैमी टैमी ब्यूमोंट टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है और अच्छा स्कोर कर सकती हैं इस मैच में। फिर आती नंबर तीन पे हेथर नाइट, ये भी टेक्निकली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है। बैटिंग एवरेज इनका उनतीस का बनता है, ब्यूमोंट से भी ज़्यादा। रिसेंट फॉर्म देखें तो बैटिंग में काफ़ी अच्छा कर रही हैं, हालांकि बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में एवरेज परफॉर्मेंस है हेथर नाइट की, और 10-15 बॉल के आसपास डाल लेती है, कभी कभी कंप्लीट ओवर भी कर लेती हैं, बट आमतौर पे 10 से 15 बॉल के आसपास डालती हैं हेथर नाइट। उतनी इंप्रेसिव बॉलिंग नहीं है, बट बैटिंग में काफ़ी बढ़िया करती हैं। आप देख सकते हैं पिछले चार पाँच मैचेस में आ, तीन चार बार इन्होंने थर्टी प्लस स्कोर को क्रॉस किया है। द हंड्रेड मैचेस में आप देख ही सकते हैं, बल्कि मैं बोलूँगा चार बार इन्होंने स्कोर को क्रॉस किया है। इसके पहले जब इन्होंने टी ट्वेंटीज़ वगैरह खेले थे तो उसमें भी पाँच मैच में दो बार क्रॉस किया था थर्टी प्लस स्कोर को। तो हेथर नाइट टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, इस मैच में काफ़ी उम्मीद है बैटिंग से इनसे रहेंगी। बॉलिंग में थोड़ा सा एवरेज है, बट फिर भी वाइस कैप्टनसी की तो बहुत अच्छी ऑप्शन है। अगर आप हेली मैथ्यूज को कैप्टन रखते हैं तो वाइस कैप्टनसी ब्रायन स्मिथ को देने से बेटर मुझे लगता है हेथर नाइट को दे सकते हैं, क्योंकि ब्रायन स्मिथ आपको बैटिंग में धोखा दे सकती हैं, बट हेथर नाइट बैटिंग में बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट है। फिर आती है बारी डॉटिन की। डॉटिन थोड़ा सा लेट बैटिंग करने आती हैं, जिसके चलते कभी कभी अपना जल्दी विकेट गवा देती हैं। पिछले मैच में दो रन पे ही आउट हो गई, उसके पहले अट्ठाईस लगाए, पचास लगाए, दो रन, उनतीस रन। उसके पहले बॉलिंग भी टीम के लिए कर रही थी, बट अभी बॉलिंग नहीं कर रही हैं। टी ट्वेंटीज़ में रिकॉर्ड इनका थोड़ा सा एवरेज था, लगभग हर मैच में बीस पच्चीस से ऊपर स्कोरिंग कर रही थी। द हंड्रेड में भी अगर आप एवरेज निकालेंगे तो वही निकलेगा लगभग बीस पच्चीस के आसपास का। तो इतना एक्सपेक्टेशन आप इनसे कर सकते हैं, बट थोड़ा अगर लेट आएंगी तो जल्दी विकेट दे सकते हैं। फिर डी गिब्सन आती हैं, बैटिंग एवरेज बयालीस का है, बट रन्स काफ़ी कम है, बीस मैच में एक सौ अट्ठाईस रन इनके नाम पे है। ऑन एन एवरेज अगर आप पकड़ेंगे तो लगभग चौबीस पच्चीस रन पर इनिंग ये लगाती हैं, बट इन तक बैटिंग पहुंच नहीं पाती या फिर लेट पहुंचती है। थोड़ी बहुत बॉलिंग करती हैं पाँच दस बॉल के आसपास। तो पिछले दो तीन मैचेस से तो एकदम फ्लॉप जा रही हैं। उसके पहले परफॉर्मेंस थोड़ा सा इनका ठीक आया था, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ी बहुत विकेटें निकाली थी, बट ओवरऑल भी देखा जाए तो उतनी इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगी, एवरेज पिक ही बोलूँगा। दीप्ति शर्मा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी कभी इनको प्रमोशन मिल जाती है बैटिंग में। बॉलिंग में तो ये बहुत अच्छा करती हैं, बट बैटिंग में थोड़ा सा डाउन आती हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पिछले कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस ग्यारह चौंतीस, डू नॉट बैट शून्य एक तीन, ये इनके रन्स हैं। पिछले पाँच छः मैचेस जो इन्होंने द हंड्रेड में खेले हैं तो रन्स ज़्यादा नहीं आए हुए। बॉलिंग में अगर आप देखें तो मोस्ट ऑफ द मैचेस में इनको विकेटें मिली हुई हैं, कंप्लीट बॉलिंग करती हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है, तो इंपॉर्टेंट रहेंगी आपके लिए। फिर आती हैं Chloe Tryon, right handed batsman, left arm orthodox bowler है, बीस का बैटिंग एवरेज है, साठ इनिंग में बॉलिंग करके बाईस विकेटें निकाली हैं। अभी पिछले कुछ मैचेस में ज़्यादा बॉलिंग नहीं कर रही हैं, प्लस विकेट भी नहीं ले पा रही हैं। और रन्स के मामले में आप देखेंगे तो दस से भी कम का इनका स्कोर है, क्योंकि काफ़ी नीचे बैट करने आ रही है, तो उतनी इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं रहेंगी ट्रायन।
चार्लोट डीन जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, right handed batsman, right arm off break bowler है, बट इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि डेथ में बॉलिंग करती हैं और डेथ में काफ़ी चांस होता है इनका विकेट निकालने का। अस्सी से नब्बे ओवर के बीच में इनका पाँच बॉल या दस बॉल का एक स्पेल बचता है, तो उसमें काफ़ी विकेटें लेने के चांसेस बन जाते हैं, तो ट्राई कर सकते हैं। बैटिंग में तो काफ़ी नीचे आएंगी बट बॉलिंग में थोड़ा बहुत स्कोप रहेगा कि आपको फर्स्ट बॉलिंग अगर करती हैं तो अच्छे खासे विकेट लेके दे सकती हैं, एक आध विकेट भी ले लिया तो इंपॉर्टेंट रहेंगी। फिरिया डेविस डेथ में गेंदबाजी करती हैं, टीम के सबसे बढ़िया बॉलर्स में से एक हैं। The hundred में हालांकि उतना अच्छा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिला है। अगर आप देखें पिछले छः सात मैच उठा के तो दो बार ये विकेटलेस गई हैं और बाकी टाइम लगभग एक विकेट से ऊपर नहीं निकाल पाई, बट फिर भी इंपॉर्टेंट रहेंगी। सोफी मुनरो की बात करें तो पिछले चार द हंड्रेड मैचेस में दो बार इनको विकेट नहीं मिली, दो बार मिली हुई है। राइट आर्म मीडियम बॉलर है, एवरेज पिक। फिर एलिस मोनाघन आती हैं जो कि एक बैट्समैन है बट काफ़ी नीचे खेल रही हैं टीम के लिए, और पिछले पाँच मैचेस में दो द हंड्रेड के जो पाँच मैचेस खेले हैं उसमें एक भी बार इनकी बैटिंग नहीं आई। टी ट्वेंटीज़ में एक दो बार बैटिंग आई थी तो एक आध रन के आसपास बनाया था, तो ओवरऑल एज अ फील्डर ही खेल रही हैं, कोई आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ से आप देख लीजिएगा, सारे स्टेट्स मैंने कवर कर दिए हैं और सारे अपडेट कर दिए हैं। आप एक बार इसको देख के अपन आपकी खुद की टीम बना सकते हैं, जीएल की भी स्मॉल लीग की भी, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लीजिएगा। टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड अलग लिखे हुए हैं और द हंड्रेड के अलग लिखे हुए हैं, ठीक है, और बाकी कंबाइंड कैरियर स्टेट सबसे ऊपर आपको मिलेंगे, ठीक है, तो इस चीज़ को ज़रा ध्यान से देख लीजिएगा। अब बात करते हैं Dream11 fan to play team की। सो गाइस, ये है मेरी इस मैच की ड्रीम इलेवन की टीम, जिसमें मैंने कैप्टन रखा है हेली मैथ्यूज़ को। हेली मैथ्यूज़ बैटिंग काफ़ी बढ़िया कर रही हैं, प्लस बॉलिंग में भी काफ़ी अच्छा कर रही हैं, तो इसलिए बस मेरी कैप्टन हेली मैथ्यूज़ रहेंगी। वाइस कैप्टनसी मैंने हेथर नाइट को दी है। हेथर नाइट बैटिंग में तो काफ़ी अच्छा कर रही है बट बॉलिंग में उतना अच्छा नहीं कर पा रही हैं। जॉर्जिया रेडमैन मेरी टीम है जो कि नंबर तीन पर बैटिंग कर रही हैं और बहुत बढ़िया बैटिंग फॉर्म में है। अगर टी ट्वेंटीज़ में अगर आपने इनको फॉलो किया होगा तो उनमें भी काफ़ी बढ़िया कर रखा है। दत्तानी का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है बट और ज़्यादा ऑप्शन आपके पास अवेलेबल नहीं है बैटिंग में, और जो हैं वो बहुत नीचे बैट करने आते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आपके पास हेली मैथ्यूज़ है, दीप्ति शर्मा है, ब्रायन स्मिथ है और चार्लोट डीन है, जिसमें हेली मैथ्यूज़, दीप्ति शर्मा और ब्रायन स्मिथ की इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा है, जिसमें हेली मैथ्यूज़ तो बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर रही हैं, ब्रायन स्मिथ भी बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म करती हैं, बट बैटिंग में आमतौर पे ये फ्लॉपर जाती हैं। हालांकि पिछले तीन मैचेस से ये हमें गलत साबित कर रही हैं, बट फिर भी मैं आपको बता दूं ओवरऑल कैरियर देखेंगे तो बैटिंग स्किल्स उतनी अच्छी नहीं है, बॉलिंग स्किल्स एवरेज है, तो ब्रायन स्मिथ भी इंपॉर्टेंट है बट उतनी नहीं जितनी हेली मैथ्यूज़ है। दीप्ति शर्मा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बैटिंग तो नहीं आ पाती इनकी बट बॉलर्स काफ़ी अच्छे हैं, कभी कभी बैटिंग में जब मौका मिल जाता है तो रन काफ़ी बना देती हैं। चार्लोट डीन सिर्फ बॉलिंग मान के चलिएगा और डेथ ओवर पे इनकी रिलाई कीजिएगा, कंप्लीट बॉलिंग करती हैं ये बीस बॉल के आसपास, तो उसमें विकेट मिलने का चांस होगा अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है तो अच्छी बॉलर है। पीपा क्लेरी, फिरा डेविस और निकोला हार्वी को मैंने टीम में पिक करा। इसमें हार्वी से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है, फिरा डेविस पीपा क्लेरी से काफ़ी एक्सपेक्टेशन रहेगी, फिरा डेविस मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगी। कैप्टनसी मैंने यहाँ पे दी है Hayley Matthews, vice captaincy Heather Knight को दी है। विन करने के चांसेस मैच के London Spirits के रहेंगे, यानी कि Hayley Matthews sorry Heather Knight की टीम के, ठीक है। थोड़ा सा इसके अराउंड टीम बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये हो गई बात यहाँ पे ड्रीम इलेवन टीम की, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलते हैं फैन टू प्लेयर की टीम पे और वहाँ पे क्या कुछ बदलाव होते हैं वो भी देख लेते हैं, टीम क्या बनती है देख लेते हैं।
सो गाइज ये है मेरी फ़ैन टू प्ले की टीम। इस पर भी मैंने कैप्टन बनाया हेली मैथ्यूज़ को, वाइस कैप्टन मैंने हेथर नाइट को रखा है, दतानी को मैंने टीम में जगह दी है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में रेडमैन दी थी, उनको पिक कर लिया है। सारा टेलर को पिक करा है, टैमी ब्यूमोंट को पिक करा है। टेलर से देखिए ज़्यादा एक्सपेक्टेशन तो नहीं है, बट फिर भी नंबर चार पे बैटिंग पोजीशन काफ़ी अच्छी होने की वजह से इनको मैंने टीम में पिक करा है। यहाँ पे मैंने निकला हार्वी को नहीं लिया, उसकी जगह पे मैंने यहाँ पे सारा टेलर को ले लिया है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे आप दो बैट्समैन और दो बॉलर के साथ टीम बना सकते हैं मिनिमम, तो उस हिसाब से मैंने थोड़ा सा एडजस्ट किया है। यहाँ पे मैंने Deepti Sharma, Dean, Brian Smith, Hayley Matthews चारों को लिया है। फिरा डेविस और पीपा क्लैरी को टीम में जगह दी है। कैप्टन मेरी हेली मैथ्यूज़ रहेंगी, वाइस कैप्टन हेथर नाइट रहेंगी। आप इसका उल्टा भी कर सकते हैं, बट हेली मैथ्यूज़ ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, इन्हीं के साथ जाइए, ज़्यादा बेटर रहेगा एज अ कैप्टन, ठीक है। तो ये मेरी टीम होने वाली है क्लासिक फैंटेसी, यानी ग्यारह प्लेयर की टीम फ़ैन टू प्ले पे। आप फ़ैन टू प्ले पे चैलेंज फैंटेसी की टीम भी देख लेते हैं, फिर वीडियो को एंड करते हैं। सो गाइज यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है चैलेंज फैंटेसी को। अब देखिए चैलेंज फैंटेसी पे जो लोग टीम बनाएंगे आज, वो कोशिश कर रहे हैं कि जो चा, चारों ऑलराउंडर हैं, मेन ऑलराउंडर हैं, उनके साथ टीम बनाए। Hayley Matthews, Heather Knight, Deepti Sharma, Brian Smith, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट तीन प्लेयर की बात करें तो ब्रायन स्मिथ, हेली मैथ्यूज़ और हेथर नाइट रहेंगी। इसमें कैप्टन आप हेली मैथ्यूज़ को कर सकते हैं, यानी कि अगर आप आज तीन प्लेयर की टीम बनाते हैं तो आप ज़्यादा सेफर साइड रहेंगे खेलने के लिए, ठीक है। आप चाहे तो चार की बना सकते हैं, बट देखिए इन तीन पर मुझे ज़्यादा भरोसा है, क्योंकि दीप्ति अगर बॉलिंग में नहीं चली तो फिर बैटिंग में चलने का चांस काफ़ी कम है, बहुत नीचे बैटिंग आती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं लोग किस टाइप की टीम बना रहे हैं, five thousand nine thousand rupees के कॉन्टेस्ट भी यहाँ पे खेल रहे हैं, और वही है चार प्लेयर के साथ जा रहे हैं। चार प्लेयर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन्हीं के साथ आप जाइएगा। मैं एक यहाँ पे तीन प्लेयर की टीम बनाऊंगा और एक कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूंगा आपके सामने। क्रिएट और ओन चैलेंज करते हैं और दो प्लेयर तीन प्लेयर की टीम बनाते हैं, ठीक है। तीन प्लेयर में मेरी दो प्लेयर तो होंगी हेथर नाइट और हेली मैथ्यूज़। तीसरी प्लेयर मैं ब्रायन स्मिथ के साथ चला जाता हूँ। देखिए ब्रायन स्मिथ को लेने का एक ही मकसद है कि ये बैटिंग में थोड़ा सा अप आ रही हैं और दीप्ति शर्मा जो है वो बैटिंग में काफ़ी डाउन आ रही हैं। अगर बैटिंग में दोनों सेम पोजीशन पे आती तो दीप्ति शर्मा ज़्यादा अच्छा कर सकती थी, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिए। ब्रायन स्मिथ को ले लेते हैं अभी फिलहाल के लिए। नेक्स्ट करते हैं, इसमें मैं चूज़ करता हूँ मुझे कितने का कॉन्टेस्ट खेलना है। तो चलिए मैं यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ का कॉन्टेस्ट, एंट्री फी वाला कॉन्टेस्ट खेलता हूँ। मुझे मिलेगा प्राइस एट हंड्रेड रुपीज़ का। यहाँ पे आप खुद ही एंट्री फी डिसाइड करते हैं, ठीक है। कैप्टन मैं बनाता हूँ हेली मैथ्यूज़ को, ठीक है। हेली मैथ्यूज़ को बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर सकती हैं, इसलिए इनको मैं बनाऊंगा कैप्टन। सॉरी यहाँ पे मैंने सेलेक्ट नहीं किया हुआ है, एक सेकेंड। सो ये हो गई सिलेक्ट, कैप्टन हो गई हेली मैथ्यूज़, कंफर्म कर देते हैं। अब जो भी बंदा सामने आएगा मेरे, उसको कम से कम एक प्लेयर का चेंज करना पड़ेगा अपनी टीम में, या तो या तो उसको दीप्ति शर्मा को लेके आना पड़ेगा किसी एक ऑलराउंडर की जगह पे। जैसे कि आपको पता है मेरे पास हेली मैथ्यूज़ भी हैं, हेथर नाइट भी हैं, ब्रायन स्मिथ भी हैं, तो उसको एक चेंज तो करना पड़ेगा। तीनों सेम के साथ टीम नहीं बना सकता, ठीक है। और मुझे लगता है ये तीनों सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस करेंगी, तो ईजिली मैं इस कॉन्टेस्ट को जीत जाऊँगा, ठीक है। तो बस ऐसे ही आपको करना है, आपको भी तीन प्लेयर की टीम बनानी है और तीनों प्लेयर्स की जगह पे आपको Heather Knight, Hayley Matthews, Brian Smith लेके रख देने हैं। अब जो भी आपको हराने की कोशिश करेगा वो वही करेगा कि दीप्ति शर्मा को लाएगा ब्रायन स्मिथ की जगह पे, मोस्ट प्रोबेबली यही करेगा, क्योंकि हेली मैथ्यूज़ और हेथर नाइट को तो वो नहीं जगह से हिलाएगा, बट ब्रायन स्मिथ की जगह पे थोड़ा सा रिस्क लेगा, रिस्क उसका ज़्यादा होगा, हमारा कम होगा, तो विनिंग करने के चांसेस हमारे ज़्यादा होंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे टीम बनाइए, दो प्लेयर, तीन प्लेयर, चार प्लेयर की, और ईजिली कॉन्टेस्ट को विन कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो यहाँ पर करते खत्म। फैन टू प्ले पे जिन्हें रजिस्टर नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, रजिस्टर कर लीजिएगा। Refer Code FX लगाएंगे तो बोनस मिलता है, फ्री एंट्रीज मिलती है, हंड्रेड परसेंट बोनस यूजेबल कॉन्टेस्ट भी मिलते हैं, ठीक है। तो FX यूज़र बन जाइए, Refer Code आपको बता चुका हूँ, FX लगाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं इस मैच की वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिलहाल इतना ही। Okay guys, bye, best of luck.